Welcome friends, welcome to maths world GM sir channel. इस वीडियो में आज आप लोग बहुत सारी नई बातें सीखने वाले हैं। इस टॉपिक पे ऑलरेडी मैंने चार वीडियो बना बना दिया है, ये पांचवा वीडियो है। इस वीडियो में आप पिछले जो चार वीडियो में कंटेंट सीखे हैं उससे आगे का पार्ट सीखने वाले हैं। पहले SET LANGUAGE में आप लोगों ने डेफिनेशन, इंट्रोडक्शन, रिप्रेजेंटेशन और हमने एक्सरसाइज 1.1 को दो वीडियो में सॉल्व किया है। मुझे आशा है कि आप लोगों ने ज़रूर वो वीडियो देखे होंगे और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को नोट किए होंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि ये बिल्कुल नया चैप्टर है, एकदम नाइन्थ स्टैंडर्ड में आने के बाद इसको हम पहली बार ही बता रहे हैं और कई जगह में इस चैप्टर को हम इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ाते हैं, शुरुआत वहीं से होती है, लेकिन तमिलनाडु में हम लोग इसे नाइन्थ स्टैंडर्ड में ही पढ़ लेते हैं। कुछ ऐसी बातें होती हैं जो आप नाइन्थ स्टैंडर्ड से सीखते हैं तो आपका नॉलेज एकदम परफेक्ट बनता जाएगा। तो आइए आगे चलते हैं और इस चैप्टर के कुछ जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उसको सीखते हैं। मुझे आशा है कि आप ध्यान से सीखेंगे, समझेंगे और ख़ुद भी देखेंगे, अपने दोस्तों को भी बताएंगे। आ, इस चैनल को आपने सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया होगा, अगर नहीं किया है तो अभी कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए आगे चलते हैं और कुछ नया सीखते हैं। मैं जो आपको मैं सिखाने वाला हूँ types of sets. Types of sets को हम देखेंगे तो टोटल 11 टाइप्स मैं आपको बताने वाला हूँ एक सेट के कितने टाइप होते हैं। पहला टाइप है एम्प्टी सेट, जिसको हिंदी में रिक्त समुच्चय कहते हैं। दूसरा है सिंगलटन सेट, हिंदी में एकल समुच्चय। तीसरा फाइनाइट सेट को परिमित समुच्चय कहते हैं। इनफाइनाइट सेट को अपरिमित समुच्चय, इक्विवेलेंट सेट को समतुल्य समुच्चय, इक्वल सेट को समान समुच्चय, यूनिवर्सल सेट को सार्वत्रिक समुच्चय, सबसेट को उपसमुच्चय, प्रॉपर सबसेट को उचित उपसमुच्चय, डिसजॉइंट सेट को असंयुक्त समुच्चय। ये डिसजॉइंट sets है, दो sets होगा और उसके दोनों के बीच में जो हम रिलेशन बताएंगे, डेफिनेशन पढ़ाते समय आपको बताऊंगा, तो आप ध्यान से सुनना उसको। असंयुक्त समुच्चय उसको कहेंगे। और लास्ट जो इसके बारे में आप सीखेंगे वो पावर सेट है, जिसको आप घात समुच्चय कहेंगे। तो इस प्रकार से हम लोग एक एक इस टाइप के सेट को ध्यान से उसका डेफिनेशन भी हम लोग देखेंगे और उसके कुछ एग्जाम्पल भी देखते हुए एक एक टाइप को मैं एक्सप्लेन करूँगा। तो चलते हैं, देखते हैं कि हर एक टाइप के सेट में क्या है और वो उसका नाम क्यों है ऐसा। तो देखा टाइप्स ऑफ sets हमारे सामने 1.4 नाइन्थ स्टैंडर्ड का तमिलनाडु बोर्ड का बुक है। इसमें टाइप्स ऑफ sets का पहले डेफिनेशन बताया आपके सामने। ये मैं पढ़कर बता रहा हूँ और साथ साथ में आपको समझाते हुए जाऊंगा। There is a very special set of great interest, the empty collection. Empty collection, देखिए एम्प्टी का मतलब खाली होता है, जब कुछ है ही नहीं तो हम कलेक्शन कैसे करेंगे। तो इस पे हम लोग देखेंगे क्या है ये। Why should one care about the empty collection? अगर एम्प्टी है तो हम उसके बारे में क्यों सोचें। और consider the set of solutions to the equation x square plus one equal to zero. अब देखिए हमारे सामने एक इक्वेशन है ये x square plus one equal to zero, तो इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। एक्चुअल देखेंगे तो रियल नंबर्स में इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। जब नंबर सिस्टम पढ़ते हैं तो हम आपको बताते हैं कि नंबर्स दो टाइप के होते हैं, बाद लोगों को खाली हम लोग रियल नंबर ही पढ़ाते हैं। और रियल नंबर में इस x square plus one equal to zero का कोई सॉल्यूशन है ही नहीं, क्योंकि माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो प्लस वन हो जाएगा और वन प्लस वन टू मिलेगा, और वन का स्क्वायर करेंगे हम तो वन प्लस वन टू होगा तो भी, क्योंकि स्क्वायर दे दिया है तो नेगेटिव नंबर का स्क्वायर भी पॉजिटिव होता है और पॉजिटिव नंबर का स्क्वायर भी पॉजिटिव होगा, तो यहाँ पे नेगेटिव आएगा ही नहीं तो जीरो मिलेगा ही नहीं हमें। तो इस प्रकार से जो है जीरो मिलने का चांस नहीं है। अगर माइनस वन आए तो जीरो मिलेगा, प्लस वन के साथ माइनस वन ऐड होगा तो जीरो मिलेगा, यहाँ पे जीरो नहीं मिल रहा है, तो इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। तो इसके सॉल्यूशन में नो एलिमेंट्स आएगा। अगर किसी सेट के अंदर कोई एलिमेंट ही नहीं होता है तो उसको हम एम्प्टी सेट कहेंगे। ये इसका फर्स्ट टाइप आने वाला है हमें, तो इसके बारे में ऐसे ही पहले डिस्कस कर दिया है। Also consider the all rectangular with one angle greater than 90 degrees. हमें पता है कि एक रेक्टेंगल के सभी एंगल इक्वल होते हैं और वो 90, हर एक एंगल का जो मेजर है वो 90 डिग्री होता है। तो इसमें हमने देखा कि ऐसा कोई एंगल नहीं है रेक्टेंगल में जो 90 से ज़्यादा हो। There is no such rectangle and hence this describes an empty set. So the empty set is important. Empty, so the empty set is important, interesting and deserves a special symbol too. तो इसके लिए एम्प्टी सेट के लिए हम एक स्पेशल सिंबल, इस प्रकार का जो सिंबल है आपको बताएंगे। ये जो सिंबल मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ, ये, ये जो सिंबल है ये सिंबल जो बताया है, येलो मैंने सेट किया है इसको ताकि आपको ये ध्यान से दिखाई दे। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, खाली ये जो सिंबल है वो, या दो ब्रैकेट लिखेंगे और उसको खाली छोड़ देंगे, अंदर कुछ नहीं लिखेंगे। तो एम्प्टी सेट के एक नाम है एम्प्टी सेट, दूसरा नल सेट और वॉइड सेट। तो एम्प्टी सेट के तीन नाम हो गए। तो एम्प्टी सेट क्या है, जिस भी सेट में अगर कोई एलिमेंट ही नहीं हो तो वो सेट एम्प्टी सेट होगा। अभी कभी-कभी हमारे सिंबल्स की वजह से कुछ कंफ्यूजन होता है बच्चों को और बच्चे गलतियां कर देते हैं। देखिए, अगर ब्रैकेट के अंदर कोई एलिमेंट नहीं है तो ही उसको हम जो है एम्प्टी सेट कहेंगे। यहाँ, यहाँ देखिए ध्यान से, ये जो सेट है यहाँ पे जीरो लिखा हुआ है, सेट ब्रैकेट के अंदर एक ही एलिमेंट है इसमें, इसको एलिमेंट माना जाएगा। जीरो है तो इसका मतलब खाली नहीं हुआ है, ये एक एलिमेंट है इसमें, तो ये एम्प्टी सेट नहीं है। और जब ये सिंबल किसी इसके ब्रैकेट के अंदर हम लोग लिखेंगे तो इसको भी खाली नहीं माना जाएगा। तो ये जो सेट हुए हैं, ये जो दो सेट इधर बताए गए हैं, दोनों एम्प्टी सेट नहीं है, ध्यान रखने का बात है। काफ़ी बच्चे इसमें मिस्टेक कर देते हैं एग्जाम में और उनका मार्क्स जो है चले जाता है। <clears throat> अब देखिए यहाँ पे जो सेट दिया हुआ है X, A is a set such that x such that x is an odd integer and divisible by 2। तो ऐसा ऑड नंबर आप बता सकते हैं क्या जो 2 से डिविसिबल हो? तो हमें पता है कि जो ऑड नंबर जो है वो कभी 2 से डिविसिबल होता ही नहीं है, तो ऐसा कोई ऑड नंबर है ही नहीं जो 2 से डिविसिबल हो सके। देयरफॉर ए जो है वो एम्प्टी सेट है और इसको हम ऐसे लिख सकते हैं या ऐसा सिंबल लिख के उसको बता सकते हैं। Set of all integers between 1 and 2। 1 and 2 जो है दो कंटिन्यूअस इंटीजर है, इसके बीच में कोई इंटीजर नहीं है। दो इंटीजर के बीच में रैशनल नंबर हो सकता है लेकिन इंटीजर कभी नहीं हो सकता। कंटिन्यूअस दो इंटीजर के बीच में एक और एक इंटीजर कभी नहीं आएगा, या तो वो डेसिमल नंबर होगा या फ्रैक्शनल नंबर होगा 1/2 ऐसा। तो इंटीजर जो है इस टाइप के 1 2 3 4 या नेगेटिव नंबर या 0 होना चाहिए, वो इसके बीच में नहीं आ सकता है। 1 के बाद 2 ही आएगा इंटीजर में और 2 के बाद 3 आएगा। सिंगलटन सेट नेक्स्ट टाइप है singleton set. A set which has only one element is called a singleton set. अगर एक सेट में खाली एक ही एलिमेंट हो, ओनली वन एलिमेंट, तो हम उसको सिंगलटन सेट कहेंगे। जैसे A is the set, A is the set दिया हुआ है such that x is greater than 3 and less than 5 comma x belongs to natural number. तो देखिए इसके अंदर देखिए मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे जो आ रहा है आपके सामने मैंने इसका आंसर लिखा है। ए इक्वल टू 4 होगा, सेट जो है एक्स से 3 से बड़ा और 5 से छोटा खाली, अ, 4 होने वाला है यहाँ पे, इस पे आपका ध्यान जाना चाहिए। नेक्स्ट एग्जाम्पल दिया हुआ है इसमें The set of all even prime numbers, तो देखिए एक ही एक इवन प्राइम नंबर है और वो है टू, तो खाली एक एलिमेंट ही हुआ इसके अंदर, इसके अलावा और कोई एलिमेंट नहीं है, इसलिए हम इसको जो है कहेंगे ये सिंगलटन सेट है, only one element in the set. तो इस पे ध्यान देना है अपने को। और नेक्स्ट है फाइनाइट सेट। एक सेट के अंदर जो एलिमेंट्स है अगर उसको हम गिन सकते हैं, a set whose elements are countable, जिस एलिमेंट, जिस सेट के एलिमेंट्स को हम काउंट करके बता सकते हैं वो सेट को हम फाइनाइट सेट कहेंगे, परिमित समुच्चय। ऐसे ही इसका एग्जाम्पल भी हम देख लेते हैं। The set of family members, set of family members देखेंगे हम। Set of family members, family members का आप देखो ध्यान से, आ, सबके फैमिली में जो भी मेंबर्स होते हैं उसको हम काउंट करके लिख सकते हैं। जैसे मैंने एक सेट लिखा है, इसके अंदर आ, चार जने हैं फैमिली में, सुनील, अंजू, हर्षित और अभिषेक, ये चार हैं। इसके अंदर चार मेंबर हैं और हम इसको काउंट करके लिख के बता सकते हैं। सो काउंटेबल हुआ, इसलिए ये सेट जो है वो फाइनाइट सेट है। नेक्स्ट सेट के अंदर जो है द सेट ऑफ इंडोर और आउटडोर गेम्स यू प्ले। मैंने इंडोर गेम बताया, इसमें इंडोर गेम लेके बताया इसके अंदर G set G equal to carrom, ludo, snake, ladder and chess. ये जो है चार गेम का नाम मैंने लिख के बताया जो ज़्यादातर बच्चे खेलते हैं, और भी हो सकते हैं लेकिन जो जो नाम हमें पता है हम उसको काउंट करके लिख सकते हैं। तो ये हो गया फाइनाइट सेट। वैसे आउटडोर गेम्स भी हो सकते हैं। तो नेक्स्ट है set of all curricular subject you learn in the school. School में हम बहुत सारे सब्जेक्ट सीखते हैं, उसमें को करिकुलर और एक्स्ट्रा करिकुलर और करिकुलर सब्जेक्ट होते हैं। तो जो करिकुलर सब्जेक्ट है जिसका पूरा हम जो है किताब आपको देके और समझाते हैं, मेन सब्जेक्ट जो होता है वो तमिल जो लैंग्वेज है, तमिलनाडु में तमिल लैंग्वेज पढ़ाते हैं, और हिंदी ऑप्शनल लैंग्वेज है, इंग्लिश, maths, साइंस, सोशल, ऐसे बहुत सारे सब्जेक्ट जो हम पढ़ते हैं। कहीं पे पाँच सब्जेक्ट पढ़ते हैं, कहीं कहीं पे छः सब्जेक्ट पढ़ते हैं। तो यहाँ पे जो बच्चे हैं वो छः सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, Tamil, Hindi, English, maths, science, social science. तो ये काउंट करने वाले सब्जेक्ट हम काउंट करके बता सकते हैं, इसलिए इसको फाइनाइट सेट हम बोलते हैं। नेक्स्ट जो है A equal to X such that X is a factor of thirty six. X जो है थर्टी सिक्स जो उसका फैक्टर होगा, जो भी नंबर हम लिखेंगे वो थर्टी सिक्स का फैक्टर होगा। जैसे A is a set factor जो भी है वन One is a factor of thirty six, यानी वन के टेबल में थर्टी सिक्स डिविजिबल है। सो वन टू थ्री फोर सिक्स के टेबल में आएगा, नाइन में आएगा, ट्वेल्व एटीन थर्टी सिक्स। तो ऐसे हम काउंट कर सकते हैं इसको, इसलिए ये काउंटेबल सेट है, फाइनाइट सेट है। नेक्स्ट इनफाइनाइट सेट ऐसे सेट है जिसको हम जो है काउंट नहीं कर सकते, एलिमेंट्स को काउंट नहीं कर सकते हैं, उसके एलिमेंट्स को काउंट नहीं कर सकते हैं इनफाइनाइट सेट में। A set which had, which not finite is called infinite set, which is not finite is called infinite set. So a set whose elements are uncountable, देखिए अनकाउंटेबल एलिमेंट्स होते हैं, तो कैसे पता चलेगा अनकाउंटेबल? तो एक एग्जांपल दिया हुआ है यहाँ पे, फाइव कमा टेन कमा फिफ्टीन, ये क्या है, मल्टीपल्स ऑफ फाइव है, तो ये कभी एंड नहीं होने वाला है। फिफ्टीन के बाद ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, थर्टी, थर्टी फाइव, forty, फिर फिफ्टी, ऐसे बहुत सारे आएंगे, थाउजेंड, और उससे भी आगे जो है जाते रहेंगे। The number which ends with five and zero are multiples of five, तो हम उसके अंदर अनकाउंटेबल एलिमेंट्स लिख सकते हैं, इसलिए ये बच्चे बाहर नहीं आ पा रहे हैं, ज़्यादा खेल नहीं कर पा रहे हैं और अपने दोस्तों के साथ भी बाहर इधर उधर नहीं जा पा रहे हैं। लेकिन आउटडोर गेम बंद हो गया है तो भी उनके लिए अब तक मोबाइल में बहुत सारे गेम्स हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि गेम नहीं खेलें, गेम खेलें, साथ साथ में पढ़ाई भी करें। नाइन्थ स्टैंडर्ड में आ जाने के बाद में सब्जेक्ट के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है बच्चों को, और इसी को ध्यान में रखते हुए बच्चों के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। वे इसे ध्यान से सुने और जब भी मेरे वीडियो को देखें वे अपने हाथ में एक पेन और एक नोटबुक रखें और सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को वो नोट करते हुए जाएं। अगर पहली बार में नोट नहीं कर पाए तो दूसरी बार वीडियो को देख के नोट कर लें। पहले ध्यान से सुने और दूसरी बार उसको देख के लिख सकते हैं, या पहली बार में भी पॉज करके देख सकते हैं। मैं चाहूँगा कि वीडियो को आप लोग छोड़ छोड़ कर नहीं देखें और फास्ट फॉरवर्ड करके नहीं देखें। इससे क्या होगा कि आपका कुछ ज़रूरी पॉइंट जो सब्जेक्ट का है वो छूट सकता है। तो मल्टीपल्स ऑफ फाइव हमने देखा कि इनफाइनाइट सेट है, और एक एक इसका इनफाइनाइट सेट का एक एग्जाम्पल हमारे सामने है। The set of all points on a number line, the set of all points on a number line uncountable set है, क्योंकि एक लाइन के ऊपर हम बहुत सारे पॉइंट लगा सकते हैं। तो देखिए जैसे point A, point B, point C, point D, point E, ऐसे आके हम कई पॉइंट जो एक लाइन के ऊपर लगा सकते हैं। और अगर हम एक लाइन का डेफिनेशन पे ध्यान दें तो हमें पता है कि line is made up of uncountable points. बहुत सारे डॉट को हम जब एक साथ लगा देते हैं तो अपने आप एक लाइन जो है फॉर्म हो जाता है। ये हमने ज्योमेट्री का डेफिनेशन पढ़ते समय सीखा हुआ है। आ, तो इनफाइनाइट सेट को आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे और अभी आगे सीखना है आपको। इसके लिए तो सबसे पहले हम कार्डिनल नंबर के बारे में सीखेंगे। कार्डिनल नंबर क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। To discuss further about the types of sets we need to know the cardinality of sets. एक सेट के अंदर जितने एलिमेंट्स होते हैं उसको कितने एलिमेंट्स होते हैं उसको गिनकर जब हम बताते हैं कि एक सेट में जैसे पाँच एलिमेंट है, सात एलिमेंट है, तीन एलिमेंट है या एलिमेंट है ही नहीं, जीरो एलिमेंट्स हैं, तो हम जो है उस सेट को बोलेंगे कि जो नंबर बता रहे हैं वो कार्डिनल नंबर होगा। So what is a cardinal number of a set? Cardinal number of a set is the number of element of a set. So the number of elements in a set is called the cardinal number. Cardinal number of a set में the number of elements, ध्यान दीजिए मैंने अंडरलाइन किया है, number of elements is called the cardinal number of the set. So the cardinal number of a set capital A is denoted by n of A, मतलब number of elements of A, ऐसे पढ़ेंगे number of elements of A. N of A का मतलब number of elements of A. देखिए एक एग्जांपल देखते हैं। If A equal to 1 comma 2 comma 3 comma 4 comma 5 comma 7 comma 9 comma 11, तो इतने सारे एलिमेंट्स इसके अंदर है। जब हम एलिमेंट्स काउंट करेंगे तो हम कंटिन्यूअस गिनेंगे तो नंबर तो एलिमेंट तो 7 होगा, नेक्स्ट एलिमेंट 9 होगा, नेक्स्ट एलिमेंट 11 होगा, लेकिन जब हम काउंट करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8, तो 8 एलिमेंट्स ऐसे हम काउंट करेंगे। तो ए के अंदर 8 एलिमेंट्स हुए हैं, तो इस पे हम लोगों का ध्यान होना चाहिए। और मान लीजिए ऐसा एक सेट है आपके सामने है, इसके अंदर देखिए बहुत सारे दूसरे सेट भी आ रहे हैं, तो इसमें कितने एलिमेंट्स हुए हैं, इसमें कुछ एलिमेंट रिपीट भी हो रहे हैं, तो ये सेट है या नहीं है इसके बारे में आप थोड़ा सोचेंगे और आने वाले वीडियो में मैं इसका आंसर भी आप लोगों को बता दूंगा। जब तक आप लोग सोचकर इसका कुछ आंसर देखिए क्या है। नेक्स्ट जो टाइप सेट है वो है इक्विवेलेंट sets. इक्विवेलेंट सेट अभी जो sets आपने अभी तक देखा है उसमें एक एक सेट के बारे में ही हम बात कर रहे थे, लेकिन जब इक्विवेलेंट सेट आ गया तो दो सेट ऐसे होंगे जिसमें दोनों में एलिमेंट्स होंगे और दोनों किस टाइप के एलिमेंट होंगे, क्या रिलेशन होगा, तब हम उनको इक्विवेलेंट सेट बोलेंगे और वो इक्विवेलेंट होंगे या नहीं होंगे, तो ये चीज मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। So two sets, two finite set, देखिए ध्यान दीजिए फाइनाइट sets, इक्विवेलेंट सेट का बात, बारे में बात करेंगे तो वो दो सेट जो भी हम लेंगे, ए और बी दो सेट हम लोग ले रहे हैं अभी मान लीजिए, तो ए और बी जो दो सेट है वो दोनों फाइनाइट सेट है, मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट्स उसका हम काउंट कर सकते हैं। So the elements it is written contain the same number of elements. Two finite set A and B are said to be equivalent if their they contain the same number of element. यहाँ पे आपको ध्यान देना है the same number of elements. इतने एलिमेंट की जो संख्या है वो भी सेम होती है, यानी cardinal number of element same होते हैं तो वो इक्विवेलेंट सेट है। देखिए cardinal number n of A equal to n of B, element same हो या ना हो, लेकिन उनके जो कार्डिनलिटी है, नंबर ऑफ एलिमेंट जो है वो सेम होने चाहिए, बिल्कुल नंबर ऑफ एलिमेंट जो है वो सेम होने चाहिए। जैसे अभी मान लीजिए सेट ए हमने हमने लिया है, उसके अंदर देखिए बॉल और बैट दो एलिमेंट है, और सेट बी में हिस्ट्री और ज्योग्राफी ये सब्जेक्ट का नाम है, तो इसमें भी दो एलिमेंट हुए और इसमें भी दो एलिमेंट हुए, यानी दोनों इक्विवेलेंट सेट है। ठीक है, तो ये दो जो है, एक इसका मेन पॉइंट आपको याद रखना होगा कि इक्विवेलेंट सेट के अंदर if the number of elements are same then the the sets are equivalent sets. और ये जो सिंबल है, ध्यान देंगे आप, ये जो सिंबल है इक्विवेलेंट सेट का, ये जो सिंबल है, इस सिंबल पे आप ध्यान देंगे, ये इक्वल टू नहीं डालना है यहाँ पे, ठीक है, थोड़ा सा उसको चेंज करके हम लोग लिखेंगे इस प्रकार से, आपको ध्यान देके समझना है इक्विवेलेंट का सिंबल। नेक्स्ट टाइप है इक्वल sets. इसके दो कंडीशन है। सबसे पहला कंडीशन, अगर दोनों सेट के अंदर दो सेट लेंगे हम, अगर दोनों सेट के अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट सेम है क्या, पहले आप देखेंगे फर्स्ट कंडीशन है नंबर ऑफ एलिमेंट सेम होने चाहिए, उसके बाद हम लोग सेकंड कंडीशन चेक करेंगे। अगर नंबर ऑफ एलिमेंट सेम है और एलिमेंट जो है वो भी सेम है तो दोनों सेट बिल्कुल इक्वल हो जाएँगे, खाली नंबर का ऑर्डर चेंज हो सकता है। जैसे ए में वन टू थ्री फोर है, one comma two comma three comma four है, और बी में four comma two comma three comma one है। ऑर्डर चेंज हो गया है, मगर एलिमेंट जो हम देखेंगे इसमें भी फोर है, इसमें भी फोर है, इसमें टू है, इसमें भी टू है, इसमें भी थ्री है, इसमें भी थ्री, इसमें वन है, इसमें भी वन है। तो चार एलिमेंट इसमें और चार एलिमेंट इसमें, फर्स्ट कंडीशन सेटिस्फाई हो गया। सेकंड कंडीशन हम देखेंगे जो जितने जो एलिमेंट इसमें है वो वही एलिमेंट इसमें भी है, तो इसका मतलब ये दोनों सेट जो है वो एकदम इक्वल सेट हो गए हैं। अगर सेट इक्वल है तो हम बोलेंगे ए इक्वल टू बी, अगर सेट इक्वल नहीं है, अनइक्वल है, तो हम A is not equal to B ऐसा लिख देंगे। A set does not change if one or more elements of the set are repeated. A set does not change if one or more elements are repeated. एक सेट के अंदर एक ही एलिमेंट, पहली बात तो हम लिखेंगे नहीं, और बाई चांस कोई लिख भी देता है तो वो जो सेट होगा वो नंबर ऑफ एलिमेंट्स उसके चेंज नहीं होंगे। इसमें तीन एलिमेंट्स हैं और इसमें देखेंगे हम ए, बी और सी, इसमें भी तीन एलिमेंट ही हैं, तो इसको हम रीराइट करके पहले लिख देंगे और उसके बाद ही हम जो है फाइनल कंक्लूजन देंगे। Since every element of A is also an element of B and every element of B is also an element of A, the set A and B are equal. तो इस बात पे हमको ध्यान देना है। नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारे सामने एक सेट ए दिया हुआ है। Set A is such that X, A is the set X such that X belongs to natural number, comma x is greater than equal to 4 and less than equal to 8 and B equal to 4 comma 5 comma 6 comma 7 comma 8 are equal sets. ऐसा हमें क्वेश्चन पूछा है। हम पहले ए के सारे एलिमेंट लिखेंगे। नेचुरल नंबर है और 4 या 4 से बड़ा होगा, x जो है 4 या 4 से बड़ा होगा और 8 या 8 से छोटा होगा, तो 8 होगा और 8 से छोटा होगा, यानी 4, 4 से स्टार्ट होगा, 4 से बड़ा 5 6 7 8 और 8 तक ही होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा। तो ए के अंदर है elements 4 5 6, 4 comma 5 comma 6 comma 7 comma 8 and B के अंदर है 4 comma 5 comma 6 comma 7 comma 8। तो जितने एलिमेंट्स हैं उतने एलिमेंट्स बी में भी है और सारे एलिमेंट्स बिल्कुल सेम है। तो अभी इस दोनों को हम कहेंगे A equal to B, A and B are equal sets, ये हम कंक्लूजन यहाँ पे दे देंगे। नेक्स्ट इक्वल sets, ये नोट जो है उस पर बहुत ही ध्यान देना आपको। Equal sets are equivalent sets, जो भी इक्वल sets हैं उसको हम इक्विवेलेंट सेट बोल सकते हैं, लेकिन सभी इक्विवेलेंट सेट को हम इक्वल सेट नहीं बोल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये दोनों सेट जो इक्विवेलेंट सेट है, क्योंकि इसमें भी 5 एलिमेंट है और इसमें भी 5 एलिमेंट है, तो हम कार्डिनलिटी सेम है, दोनों सेट जो है इक्वल नहीं है लेकिन इक्विवेलेंट है। So A and B are equivalent but not equal. तो ऐसे हम कंपेयर करके उसके बारे में बता सकते हैं। नेक्स्ट सेट दूसरे वीडियो में हम सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो मुझे आशा है कि आप लोगों को अब तक के जितने भी टाइप्स ऑफ sets समझ में आ गए होंगे। आप लोग इसका डेफिनेशन पढ़िए, एक बार लिख के देखिए, समझिए, और कुछ इसमें डाउट है तो उसको छानबीन करने की कोशिश कीजिए, आंसर सोचकर लाने की कोशिश कीजिए, और ज़्यादा ही डाउट आए तो कमेंट में आप मुझसे पूछ सकते हैं। चैनल को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को भी आपने लाइक कर दिया होगा, अगर नहीं किया है तो अभी कर दीजिए। आप भी सारे वीडियो देखिए और अपने दोस्तों को भी देखने को कहिए। Thank you friends, thank you for watching this video.